विन सिटी डेवलपर्स की एक और शानदार पेशकश, जहांगीर पीर दरगाह से दो किलोमीटर पहले आबादी के बीचों बीच गांव से लगा हुआ वेंचर, फी गज सिर्फ पांच हजार रुपए।
Chairman A eighteen Telangana news Mohammed Azam Ali.
आप सभी का खैर मकदम है A eighteen Telangana news पर। आज बरोज़ जुमेरात यानी थर्सडे बतारीख तेईस फरवरी का दिन है। आइए देखते हैं A eighteen Telangana news का खास खबरनामा। बढ़ते हैं आज की अहम खबरों की जानिब। हैदराबाद के उस्मानिया जनरल हॉस्पिटल में लेप्रोस्कोपिक बैरिएट्रिक सर्जरी के बाद एक तेईस साल शख्स ने दो माह के अंदर अंदर सत्तर किलो वजन कम किया। ये शख्स ठाकुर मंदिरा सिंह जो महेश नगर कॉलोनी हैदराबाद के रहने वाले हैं। इनको सर्जरी के लिए हॉस्पिटल में दाखिल किया गया था क्योंकि वो इंतहाई मोटापे की वजह से डायबिटीज़, हाइपरटेंशन, नींद की कमी और फैटी लीवर की बीमारी में मुब्तला थे। मेडिकल रीजंस की बिना पर इनके लिए सर्जरी ज़रूरी थी। ये इस तरह की पहली सर्जरी है जो तेलंगाना के किसी सरकारी हॉस्पिटल में की जाती है। तेलंगाना हाईकोर्ट ने बुध के रोज़ हैदराबाद में आवारा कुत्तों के हाथों मारे जाने वाले पाँच साल लड़के की खौफनाक मौत पर एक मुफाद आमा की अर्जी पीआईएल शुरू की। हाईकोर्ट ने greater Hyderabad municipal corporation GHMC की जानिब से लड़के की मौत के लिए गफलत बरतने का इल्ज़ाम आयद किया और म्यूनिसिपल बॉडी से पूछा कि आवारा कुत्तों के हमलों के वाक़यात को रोकने के लिए क्या इक़दामात किए जा रहे हैं। हाई कोर्ट ने पाँच साल बच्चे की मौत पर ताज़ियत का इजहार किया और यकीन दिलाया कि वो लड़के के ख़ानदान के लिए मुआवजे के मामले पर गौर करेंगे। मिनिस्टर के टी आर का कहना है कि जनधन पंद्रह लाख की रकम हिंदुस्तान के लोगों के बजाय अडानी को गई। एक बार वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी और गौतम अडानी के दरमियान दोस्ती को निशाना बनाते हुए बी आर एस के वर्किंग प्रेसिडेंट और IT minister K T Rama Rao ने कहा कि मोदी हिंदुस्तान की आवाम के जनधन खातों में पंद्रह लाख रुपए जमा कराने के अपने इंतखाबी वादे को पूरा करने में नाकाम रहे हैं। काला धन वापस करने के बजाय फर्जी तौर पर अडानी की मदद की। जुमेरात को एक बड़े जलसे आम से खिताब करते हुए के टी रामाराव ने कहा कि लोगों को कभी भी वादा करदा पंद्रह लाख रुपए नहीं मिले। ताहम अडानी दुनिया के अमीर तरीन अफराद में से एक बन गए हैं। उन्होंने कहा, मोदी ने वाकई अडानी को ये रकम हासिल करने में मदद की थी। साइबराबाद ट्रैफिक पुलिस ने टू व्हीलर गाड़ियों के ड्राइवर्स को चालान से बचने के लिए अपनी गाड़ी की नंबर प्लेट्स को मास्क से ढांपने से खबरदार किया है और इसे गैर कानूनी करार दिया है।
ऐसा करने वालों के खिलाफ सख्त कानूनी कार्रवाई की जाएगी। ट्रैफिक पुलिस ने ट्विटर पर एक न्यूज़ क्लिप भी पोस्ट किया है। पुलिस ने वार्न किया है कि लोग ट्रैफिक चालान से बचने के लिए हाईवेज पर नंबर प्लेट्स के साथ छेड़छाड़ कर रहे हैं और साथ ही गाड़ियों की नंबर प्लेटों पर मास्क भी लगाए जा रहे हैं। मोटरसाइकिलों की नंबर प्लेटें तब्दील करना भी ट्रैफिक कवानीन के खिलाफ वर्जी है। हैदराबाद इस वक्त पिछले तीन सालों में सबसे ज़्यादा हॉटेस्ट फरवरी का सामना कर रहा है, जिसमें मुतअद्दिद मवाक़े पर दर्ज हरारत 35 डिग्री सेल्सियस से ज़्यादा बढ़ गया है। इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट हैदराबाद के मुताबिक रियासती दारुल हुकूमत में दर्ज हरारत पिछले कुछ दिनों से बढ़ रहा है और आने वाले दिनों में उसके बुलंद रहने की उम्मीद है।